नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे चैनल में। मित्रों, गुरुवार का दिन भगवान श्री हरि विष्णु जी का दिन है और गुरुवार के दिन देवगुरु बृहस्पति जी को मनाने के लिए तमाम तरह के प्रयोग किए जाते हैं। आज हम आपको हल्दी के प्रयोग के बारे में बताने वाले हैं जो आपके जीवन की हर परेशानी से आपको बाहर निकालेंगे, क्योंकि हल्दी का संबंध देवगुरु बृहस्पति से है। वैसे तो हल्दी के ढेर सारे प्रयोग होते हैं, लेकिन कुछ खास ऐसे प्रयोग हैं जिनको अगर आप गुरुवार के दिन करते हैं तो आपका गुरु बहुत ही बेहतर होता है और आपके जीवन में धन, मान सम्मान और संतान सुखों की प्राप्ति होती है। तो चलिए शुरू करते हैं। मित्रों, जब देवगुरु बृहस्पति जी की पूजा आप करते हैं तो उससे पहले आपको छोटा सा प्रयोग जरूर करना चाहिए। सुबह सोकर उठने के बाद आप एक छोटा सा काम अगर आप करते हैं तो आपके जीवन की एक भी कष्ट नहीं रहेंगी और आपके सारे के सारे कष्ट दूर हो जाएंगे। क्या करना है? सबसे पहले अपने घर के मुख्य दरवाजे पर गंगा जल या फिर आप प्लेन वाटर का छिड़काव करने की व्यवस्था करें। यह पानी आपको रात में ही रख लीजिए होगी और कहीं भी दरवाजे के आसपास या डाइनिंग एरिया में आप इस पानी को रख लें। और अगर लोटा में हो तो बहुत ही अच्छी बात होती है, नहीं तो आप किसी भी पात्र में रख सकते हैं। आप घर का दरवाज़ा खोलकर आप पुरुष हो या स्त्री कोई भी हो, आप हल्का सा जरूर ये काम करें। आप जल का छिड़काव जरूर करें, ज़्यादा नहीं, बस थोड़ा सा दो चार बूंद घर के मुख्य दरवाजे की चौखट में और बाहर की तरफ से। यहाँ से आपके दिन की शुरुआत होती है। गुरुवार के दिन घर में पोछा नहीं लगाना चाहिए, परंतु अगर आपको पोछा लगाना है तो आप घर के साफ सफाई करने के बाद, झाड़ू लगाने के बाद आप एक चुटकी हल्दी पूरे घर में छिड़काव कर दें। जी हाँ दोस्तों, इससे आप लोगों को भगवान सूर्यदेव को आप जल अर्पित करें। आपको बताना चाहेंगे कि आप सुबह नहा धोकर स्नान आदि करके आप भगवान सूर्यदेव को जल अर्पित करें। वैसे तो आप भगवान सूर्यदेव को जल रोजाना अर्पित करें और अगर आप जल में आप एक चुटकी हल्दी को डालकर अगर आप अर्पित करते हैं तो आपका गुरु भी बेहतर होता है। जीवन में खुशियां बनी रहती हैं, मान सम्मान चारों दिशाओं से आपका बढ़ता चला जाएगा। वैसे तो गुरुवार के दिन करने के लिए हल्दी के बहुत सारे प्रयोग होते हैं, लेकिन सिंपल तरीके से अगर हम जानें तो आपके घर के मुख्य दरवाजे से बाहर की तरफ से हल्दी में एक स्वास्तिक बनाने का अभ्यास आपको हर गुरुवार को बनानी चाहिए। अगर स्वास्तिक आप न बना सकें तो आप ओम का निशान बना सकते हैं, यह जो बहुत ही शुभ होता है।
यह आपके घर में आने वाली नेगेटिविटी को समाप्त कर देता है, सुख लाता है और आप लोगों को सुरक्षित रखता है। धनवान रखेंगे, आरोग्यवान रखेंगे। सिर्फ भगवान श्री हरि विष्णु जी की पूजा आप गुरुवार के दिन कभी भी न करें। जब भी करनी हो तो आप दोनों की पूजा करें, यानी कि माँ लक्ष्मी की भी साथ में पूजा करें, तब आपको पूजा का पूर्ण फल मिलेगा। और अगर आप एक बेलपत्र हो सके तो आप माँ लक्ष्मी के चरणों में अर्पित कर दें। आपके जीवन में कभी भी किसी भी चीज़ की कोई भी कमी नहीं होगी। यानी कि आप अगर बेलपत्र नियमित रूप से माँ लक्ष्मी को अर्पित करने की व्यवस्था करें तो आप बस समझ लीजिए कि आपके जीवन की तरह कोई भी चारों दिशाओं में आपका कोई भी बरोबरी या टक्कर देने वाला नहीं रहेगा। आप रोजाना प्रतिदिन नित्य प्रतिदिन पूजा में आप माँ लक्ष्मी जी को एक बेलपत्र अर्पित करने की व्यवस्था करें, इससे आपके चारों दिशाओं में ख्याति बढ़ेगी। तो दोस्तों, गुरुवार के दिन आपको पोछा नहीं लगाना है। घर की सफाई करने के बाद पानी में हल्दी का छिड़काव आपको करना है। आपको बहुत ही इमरजेंसी है, मान लेते हैं आपका बहुत ही घर गंदगी से भरा हुआ है और आपको पोछा लगाना ही पड़ेगा, तब आप पानी में एक चुटकी हल्दी डालकर ही पोछा लगाइएगा। इस बात का ध्यान रखिए, क्योंकि ऐसा करने पर आपको माँ लक्ष्मी की कृपा मिलेगी। अगर आपसे कोई भी गलती हो रही है तो उसके लिए भी आपको क्षमा मिल जाएंगी। बहुत ही सिंपल है। दूसरी बात, जो लोग अविवाहित लड़के हैं या लड़कियां हैं, आप चाहते हैं कि उनका जल्दी से विवाह हो जाए, तब ऐसे में उनको नहाने के पानी में एक चुटकी हल्दी डालकर नहाने का अभ्यास करवाएं और यह नियमित रूप से करें तो उनका विवाह वाला पार्ट बहुत ही मजबूत होता है और उनका विवाह बहुत ही जल्दी हो जाएगा। बहुत ही सिंपल उपाय है, लेकिन इसका तुरंत ही परिणाम आपको अपने जीवन में देखने को मिलेंगे। दोस्तों, अगली बात, हर कोई चाहता है कि धन की कमी उसे कभी भी ना हो, तो उसके पास खूब पैसे आए और वह मौज मस्ती में अपने जीवन को जिए, लेकिन कई बार ऐसा नहीं हो पाता है, वह भी आपके ही गलती की वजह से। तो चलिए एक साधारण उपाय जानते हैं। दोस्तों, जब भी आप अपने घर को सजाने या फिर घर के मुख्य दरवाजे के अंदर दाहिनी तरफ, वैसे तो यह प्रयोग आपको रेगुलर करना चाहिए, आप वहां पर एक बर्तन में आपको पानी रखना होगा और उसे हर रोज आप पानी को बदलें। पुराना वाला पानी पौधे में डाल दें और फ्रेश ताज़ा पानी आप वहां रखें। ध्यान रखें, दाहिने साइड अंदर में जैसे ही आप घर से बाहर निकलते हैं, आपके दाहिने हाथ का साइड यह आपको रखना होगा और यह नियमित रूप से आपको इसके चेंज करते रहें। आप लोगों के लिए यह सुरक्षा कवच का काम करेंगे। घर से जब बड़े बुजुर्ग या बच्चे बाहर जाएंगे तो मन में बहुत सारी चिंताएं रहती हैं। ऐसे में वह सारी चिंताएं आपको नहीं करनी चाहिए।
अगर यह पानी रखने का अभ्यास आप कर लेते हैं तो और संभव हो तो इस पानी में फूलों की पंखुड़ी डाल दें। वैसे तो गुरुवार के दिन पीपल के वृक्ष में भी जल अर्पित कर सकते हैं। ऐसा करने से आपको जीवन में लक्ष्मी जी की कृपा हमेशा बनी रहेंगी, कभी भी धन की कमी नहीं रहेंगी, मुश्किल परेशानियां नहीं आएंगी। तो यह सिंपल सा प्रयोग आप कर सकते हैं। लेकिन आज हम चूंकि हल्दी का प्रयोग आपको बताने वाले हैं, हल्दी का प्रयोग सादा करने वाले हैं, तो चलिए जानते हैं वो हल्दी का प्रयोग कौन सा है। सबसे पहली बात, कई बार ऐसा होता है घर में धन नहीं रहता है, आप चाहते हैं पैसा टिके, सुख शांति समृद्धि बढ़े, तब आप एक छोटा सा प्रयोग करना शुरू कर दें। आपके घर में हल्दी का पाउडर है, आप उसे पूजा स्थान पर रख दें। थोड़ा सा किसी डिब्बे में भरकर नियमित रूप से आप भगवान सूर्यदेव को जल और हल्दी डालकर अर्पित करें। परंतु आप अपनी उंगली में थोड़ा सा हल्दी लेकर भगवान श्री हरि विष्णु जी को टीका करें, तिलक करें और जो आपके हस्त में या आपकी उंगली में जो हल्दी रह जाती है उसे भी आप अपने आप को तिलक करें। ऐसे में आपके घर में सुख समृद्धि बढ़ेंगी, आप ऊर्जावान रहेंगे, भाग्यवान होंगे, संतानवान होंगे, यहाँ तक कि धनवान भी होंगे। तो भला इससे आपको करना चाहिए। जिंदगी में यह बहुत ही सिंपल सा प्रयोग आप शुरू कर दें। अगर आप विवाह नहीं हो पा रहा है तो आप तुलसी के पत्ते पर हल्दी लगाकर श्री हरि विष्णु जी के चरण पर और उनके माथे पर सजा दें। दोस्तों, यह बहुत ही कारगर उपाय है जो आप अगर गुरुवार के दिन करते हैं तो आपके जीवन में सुख समृद्धि बढ़ेंगी, धन दौलत बढ़ेगा, रुपए पैसा, मान सम्मान और इज्जत के साथ साथ कई प्रकार की प्रतिष्ठा बढ़ेंगी। दोस्तों, यह थी उपाय जो मैंने आपको बताया है गुरुवार के दिन करने को। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करके दोस्तों के साथ शेयर कर दें। कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय और जय बृहस्पति देव जरूर लिखें। ओम नमः वासुदेवाय नमः जरूर लिखें।